ये है CNG Tiago. नहीं, ये ऑटोमेटिक है। अरे नहीं भाई, ये CNG भी है। पैसे बचाने के लिए चाहिए CNG और आराम के लिए चाहिए ऑटोमेटिक। दोनों का गठजोड़ बना दिया टाटा मोटर्स ने, यानी सिटी में चलने वालों की अब मुराद पूरी हो गई। पूरी हुई है टियागो के साथ। लेकिन यह टियागो कितना एवरेज देती है AMT के साथ और एक्चुअल में क्या ये फ़ायदे का सौदा है या नहीं, इस रिव्यू वीडियो में समझेंगे। मैं हूं आपका होस्ट Amit और आप देख रहे हैं Ask CarGuru. हाँ, ये सच है, यहाँ पर सिलेंडर होने के बावजूद दो काफ़ी जगह है कि हम अपना लगेज इसमें कैरी कर सकें, और नतीजा उसका ये है कि आप यहाँ पर एक बड़ा सूटकेस और एक बैग या दो केबिन साइज सूटकेस कैरी कर सकते हैं। जब सिलेंडर्स यहाँ आ गए हों तो स्टेपनी कहाँ है? स्टेपनी ठीक नीचे दे रखी गई है, मगर एक बात जानकर आप चौंक जाएंगे कि वह 15 इंच के स्टील व्हील के साथ आती है, जबकि टायर आपको मिलते हैं केवल 14 के, और उसे यहाँ से आप आसानी से खोल सकते हैं। यहाँ से पेच लगाइए और खोल लीजिए, है ना कमाल की है तरीका इस कार को स्टेपनी के साथ भी रखने का। फ्रंट के चेंजेस नहीं, कोई चेंज नहीं, नया लोगो आ गया है। यहाँ पर आपको वही पुराने प्रोजेक्टर बेस हैलोजन हेडलैम्प, नीचे फॉग लैम्प मिल जाता है। ओवरऑल पहले ही अच्छी लगती थी तो कोई चेंज की ऐसी कोई ज़रूरत फील नहीं होती है, मगर चेंज जो है वो ये कि ये जो हाइपर स्टाइल के व्हील्स कवर आप देख रहे हैं, ये स्टील व्हील के ऊपर दिए हुए हैं। मुझे तो ये डिज़ाइन अच्छा लग रहा है। आपको मिलते हैं 175 65 प्रोफाइल्स के टायरों के साथ। ग्राउंड क्लियरेंस में कोई चेंज नहीं, 168 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है। हालांकि किसी भी ऊंचे स्पीड ब्रेकर से निकलने में कोई दिक्कत नहीं आती है। हैंडल के ऊपर एक क्रोम का स्ट्रिप दे रखी गई है। यहाँ पर कोई अराउंड व्यू कैमरा नहीं है, लेकिन टर्न इंडिकेटर मौजूद है। ओवरऑल साइड से अच्छी लगती है। CNG फिल करने के लिए यही Petrol के बगल में ही जगह दे रखी गई है, जिसे आप आसानी से फिल करा सकते हैं। साथ ही सेफ्टी के लिए यहाँ पर एक किल स्विच भी दिया हुआ है कि अगर ये स्विच ऑन रहता है, यानी खुला रहता है ये, तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी जब तक आप इसे बंद नहीं करेंगे। ये भी एक सेफ्टी एस्पेक्ट है टाटा मोटर्स का। पीछे से अगर देखा जाए तो इसमें ICNG की बैजिंग और टाटा का नया 2D वाला लोगो मिल गया है। बाकी यहाँ पर कोई चेंज नहीं है, एज यूजुअल कैमरा मौजूद है, चाबी से खोलने का ऑप्शन है या आप चाहे तो भीतर से खोल सकते हैं। यहाँ पर और कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे नोटिस किया जाए एक्सेप्ट कैमरा जो रियर व्यू करते समय हेल्प करता है। डिफॉगर वाइपर मौजूद है और देखने में पहले भी अच्छी थी, आज भी अच्छी है।
Tata Tiago AMT और वो भी CNG के साथ। जब ड्राइव की बात आएगी तो बहुत सारी बातें करनी पड़ेंगी, जिनमें विजिबिलिटी, वैसे सब विजिबिलिटी अच्छी है, बस इस वाले ORVM से अपनी ही कार ज़्यादा दिखती है, थोड़ा और उस साइड होता लास्ट पॉइंट पे तो ज़्यादा बेहतर रहता। बाकी कोई शिकायत नहीं, यानी सेवन आउट ऑफ टेन। और रही बात इसकी कि एर्गोनॉमिक वाइज वेल सॉर्टेड, सब कुछ बढ़िया है। इस कार में किसी भी तरह की कोई कंप्लेन नहीं और CNG का बटन बिल्कुल सही पोजीशन पे दिया हुआ है ताकि आपको ड्राइव करते समय किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। और ये बहुत इजी लोकेशन है यहाँ के मुकाबले। और गुड जॉब, क्लाइमेट कंट्रोल अच्छा काम करता है, कोई कंप्लेन ही नहीं है उसके बारे में। हाँ, थोड़ा एसी के वेंट नॉइज़ करते हैं ज़्यादा तेज़ जब एयर आती है तब। गियर का फील बहुत अच्छा है, कोई कंप्लेन नहीं उसको लेकर भी। और सीटें हाईली कंफर्टेबल है, तो कंफर्ट के लिए eight out of ten. Steering feedback, यहाँ पर इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है, स्पेशली हाई स्पीड पर। मैंने इस कार को 80 पे चलाया है, 100 पे चलाया है, 120 पे चलाया और 150 पर भी चलाया है CNG के साथ। तो वहाँ पर थोड़ा सा और हार्डर साइड होनी चाहिए ताकि ड्राइव करते समय कोई कंप्लेंट ना हो और स्टीयरिंग हमेशा इन कंट्रोल रहे। वो इसमें एक माइनस पॉइंट ज़रूर है। तो स्टीयरिंग के लिए मैं इसे दूंगा सेवन। काश मैं इसे और बेहतर पाता तो मज़ा आ जाता। सिटी ड्राइव में बहुत अच्छी, उसका रीज़न है, आप ध्यान से समझें कि यह AMT है जिसकी वजह से आपको क्लच की प्रॉब्लम्स नहीं आती है, तो वो अलग मज़ा है। फिर उसके बाद CNG मिल जाता है, यानी बचत शुरू हो जाती है। लेकिन इंजन का क्या, पहले बात करते हैं इंजन के बारे में। यही तो है इंडिया की पहली ऑटोमेटिक CNG के साथ 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ, जो कि 3 सिलेंडर है, देता है 86 PS की पावर। मगर जब आप CNG पे चलाते हैं तो यह पावर फिगर थोड़ी घट के रह जाती है 73.5 PS की। टॉर्क मिलता है आपको 95 Nm का, और ये टॉर्क इस कार को हर कंडीशन में क्या चलाने के लिए पर्याप्त है, जैसे कि चढ़ाई पर, ट्रैफिक में, या 5 लोगों के साथ, या एसी ऑन करने पर दबती तो नहीं है। सब बातें करते हैं इसी ड्राइविंग वाले हिस्से में। देखिए, इंजन के पास पावर कम नहीं है फिगर्स के मामले में, लेकिन गाड़ी का अपना वजन भी मायने रखता है, वो भी है, जिसकी वजह से यह गाड़ी थोड़ा सा कभी-कभी अंडर पावर फील होती है। वो भी तब जब आप 5 लोगों के साथ इसे ड्राइव करें और थोड़ी ऐसी वाली चढ़ाई की जरूरत पड़े तब।
आइदर आपको कोई प्रॉब्लम फील नहीं होगी। सिटी ड्राइव करते समय बहुत अच्छी है, अच्छी पावर भी प्रोवाइड करती है, उसको लेके कंप्लेन नहीं है। फिर कहाँ पर कंप्लेन है? देखिए, कंप्लेन है इसके नेचर में, क्योंकि यह है AMT और AMT के साथ सबसे बड़ा चैलेंज जो होता है सिटी ड्राइव करते समय, कभी आपको तेज चलना पड़े, कभी धीमा चलना पड़ेगा, फिर कभी बिल्कुल ब्रेक लगाए के खड़े ही रह जाना पड़ेगा। ऐसी कंडीशन में यह गाड़ी जब एक गियर से दूसरे गियर में जाती है तो टेक्निकली लैग लेती है, और जब CNG के साथ होती है तो वो लैग एविडेंट होता है, यानी आपको पता चल जाता है कि यह कार CNG पे चलाई जा रही है। ये इसका है सबसे बड़ा माइनस पॉइंट। हालांकि कंफर्ट की जब बात आए और कन्वीनियंस की जब बात आए तो AMT और CNG ये रियली बहुत अच्छा ऑप्शन कहा जाएगा हम इंडियंस की ज़रूरतों के अनुसार। अब बात करें इसके मैनुअल का फील कैसा है, तो देखिए जब आप इसको मैनुअल ड्राइव करते हैं तो यह सेकंड गियर में बड़े आराम से 70 की स्पीड तक पहुंच जाती है, और थर्ड गियर पे अगर आप इसे चला के रखते हैं तो यह 110 की स्पीड तक चली जाती है, यानी गियर के चेंज की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा नहीं है अगर आप इसे स्मूथ ड्राइव करते हैं तो। और यही रीज़न है कि जब मैंने इसे नॉर्मल चलाया तो ये पाया कि यह नॉर्मल ड्राइविंग करते समय बार बार गियर चेंज नहीं करती है, वो इसे ज़रूरत ही फील नहीं होती है। यही वजह है कि जब तक आप इंथुजियास्ट ड्राइव नहीं करेंगे आपको गियर के लैग फील ही नहीं होंगे। यानी टाटा ने स्मार्टली खेला है इस चीज़ को कि भाई गियर लैग तो उन्हीं लोगों को फील हो जो थोड़ा अग्रेसिव ड्राइव करते हैं, बाकी लोगों को इस तरह की कोई कंप्लेंट ना आए। अब आपसे बात कर लूँ मैं इसके Fuel Efficiency की, तो देखिए Petrol का रिव्यू आप देख ही चुके हैं, ऊपर आई बटन पर क्लिक कीजिए और बड़े आराम से देख लीजिए। लेकिन जब बात आए आपके साथ कि आप इसे CNG पे कैसे चलाते हैं, तो आप समझे CNG पे यह गाड़ी सिटी में आपको 18 से 20 किलोमीटर पर किलोग्राम की Fuel Efficiency दे देती है। वहीं अगर आप इसे highway पे ड्राइव करते हैं और जिद ज़बरदस्ती नहीं करते हैं, इस गाड़ी के साथ प्यार से ड्राइव करते हैं, तो यह गाड़ी आसानी से आपको 20 से लेकर 24 की Fuel Efficiency बड़े मज़े से देती है। अगर आप इसे 80 की स्पीड पे चलाएंगे तो 24, 26, 24, 26 मिल जाते हैं आपको, जो बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है। हैवी ट्रैफिक में ज़रूर 18-20 कम है, लेकिन अगर मेरे ऐसे शहर में चलाएंगे तो आपको यहाँ भी आराम से 22 23, 22 23 की Fuel Efficiency मिल जाएगी। यानी स्मूथ ड्राइव करते समय आपको अच्छी Fuel Efficiency मिल जाती है इस गाड़ी के साथ। अब बात करते हैं सेफ्टी के मामले में कैसी है। तो सेफ्टी के बात अगर की जाए तो यह गाड़ी ऑलरेडी क्रैश टेस्ट रेटिंग में 4 स्टार ला चुकी है, लेकिन वो पुराने नॉर्म्स के साथ। नए नॉर्म्स में पॉसिबल नहीं है क्योंकि इस कार में 6 एयरबैग अभी भी नहीं आते हैं। लेकिन ओवरऑल क्रैश वर्थीनेस के मामले में बहुत अच्छी है। 2 airbag, ABS, EBD, vehicle stability program जैसे सेफ्टी फीचर्स भी मिलते हैं। ब्रेक्स थोड़े और इम्प्रूव्ड हो सकते थे, वो अगर और इम्प्रूव हो जाते तो मज़ा आ जाता इस गाड़ी के साथ। और सेफ्टी में मैं भी फिर से खुल के कह सकता कि हाँ, अब अच्छी सेफ्टी भी शामिल हो गई है इसके साथ। म्यूजिक सिस्टम की बात करें, हरमन सोर्स का म्यूजिक सिस्टम है जिसमें आपको बहुत अच्छा म्यूजिक एक्सपीरियंस मिल जाता है। हालांकि यह नए जनरेशन का है, मगर अभी भी इसमें कुछ छोटी-छोटी सी चीज़ें हैं, जैसे बहुत अच्छा नहीं दिखता है, ब्राइटनेस भी काफ़ी कम है। जैसे इस समय धूप पड़ रही है इसके ऊपर तो मुझे दिखाई नहीं दे रहा है उतने अच्छे से, और इसका डायरेक्शन भी थोड़ा अलग साइड है। इसे ड्राइवर की तरफ होना चाहिए ताकि ड्राइवर को नेविगेशन वाले पॉइंट देखने में आसानी हो। यानी एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो से जब नेविगेशन लगाए तो उसे मैप देखने में दिक्कत ना आए। ये जरूर इसका एक माइनस पॉइंट है। बाकी आवाज़ की क्वालिटी ठीक है। हाँ, इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर बात करूँ मैं तो यहाँ पर आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो केवल ब्लैक एंड वाइट मिलती है, जो बड़ी बोरिंग है। यानी CNG की इन्फॉर्मेशन वो भी ब्लैक एंड वाइट और क्लिक वाले डिस्प्ले की तरह से आती है। हालांकि है तो यह 8 बिट डिस्प्ले, मगर मॉडर्न युग में थोड़ा सा फीका फीका लगता है, कुछ थोड़ा और फैंसी होना चाहिए। एक और प्लस पॉइंट है इसके साथ, वो ये कि आपको टायर प्रेशर मॉनिटर सिस्टम मिलता है, जिसमें आपको चारों टायर के इंडिविजुअल प्रेशर के बारे में भी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। मेरे हिसाब से ये बड़ी चीज़ है एक छोटी गाड़ी के लिए। बाकी बातें कंक्लूजन में करते हैं। CNG, ऑटोमेटिक, इन दोनों का कॉम्बिनेशन अभी तक भारतीय बाजार में मौजूद नहीं। टाटा मोटर्स ने एक पहल की, उसके लिए तारीफ। और ये पहल ज़रूरी थी उन शहरी लोगों के लिए जिन्हें ट्रैफिक में पैर दर्द करते हैं क्लच की वजह से और CNG की बचत भी चाहिए। ऐसे लोगों के लिए यह कार रियली परफेक्ट ऑप्शन है। कुछ कमियां रह गई हैं, जैसे AMT लैग करता है, हालांकि पावर की भी कमी कोई खास चुभती तो नहीं है, मगर है तो ज़रूर। ओवरऑल मैं ये कह सकता हूँ एक बेहतरीन कोशिश है टाटा मोटर्स की तरफ से एक ऐसी कार देने की जो ज़्यादा प्रैक्टिकल हो जाए शहरी चलने वाले लोगों के लिए। आपकी क्या ओपिनियन है, लिखिएगा नीचे कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आया है तो लाइक, नहीं पसंद आया है डिसलाइक। फेसबुक पे देखा है तो मेरे पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलिए। यूट्यूब पे देखा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में दी हुई नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलिएगा। मुलाकात होगी ऐसे ही किसी शानदार वीडियो के साथ। देखते रहिए Ask CarGuru.